वेल्कम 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 तो अनदर विलॉग दिस यूर होस्त एंड प्यारा दोस्त रोमियोली मेरे तरफ से तुमाम अलिहिसलाम को बहुत बहुत एद मुबारिक अगर आप मैंसे मुझे कुछ बेजना चाता है तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में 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 अच्छी कुजरी होगी मेरी तो बहुत अच्छी कुजरी बिकोज आई हैड मेनी अक्टिविटीज मैं लास्ट अफ्तारी के बाद सलोन पे गया हूं सलोन के बाद कुछ चीजे पै अगर इस वीडियो को आप एंड तक देखेंगे ना तो सब समझ आजएगी अभी मैं आप लोगों कुछ वीडियो दिखाने लगा हूं तो उसे आपको थोड़ी सी असानी हो जाएगी आप लोग वीडियो देखें असलाम अलेकुम तमाम एहले पाकिस्तान को मेरी तरफ से चांद मुबारिक और अधर कंट्रीज को जो है वो एद मुबारिक मुझे नी बता आप यह वीडियो कब देखेंगे लेकिन पाकिस्तान में आज चांद राथ है और दूसरी कंट्रीज में एद है और मैं इस ताम हूँ ट्रेम स्राल हैर सलोन पर और यहां पर सेंज कुछ अब अब इस त्रश रश रश और मेरे साथ यहां पर मजूद हैं बाटीवाई जो है वो अकांट सम्भाल रहे हैं आज यहां पे शॉपिंग में सबसे मुश्किल काम जो है वो कॉस्मेटिक्स करीद रहा है ममा जी ने मुझे बोला है कॉस्मेटिक्स की चीज़े लेने के लिए तो मैं लेने आया हूँ और मुझे समझ नहीं आ रही किसमें से कौन सी चीज़े लेने वाली है और कौन सी छोड़ने वाली है जी तो सीन ऐसे है कि मैं तकरीबान साड़े आड़ बजे के करीब आया था अफ्तारी के बाद साड़े आड़ बजे के करीब आया था अपनी ग्रूमिंग वगरा करवाने के लिए और तलहा भाई ने जो आते हैं मुझे तुजोरी की चापियां पकड़ा दी है मतलब मुझे अकाउंटर बना दी है और अब सुबह के जो हैं वो तकरीबन 6 बजने वाले हैं और मैं स्टिल यहीं पर बैठा हूँ सुन रहे हो तुम सब जिन जिन लोगों ने मेरे साथ चांदरात का प्लैन बनाया था यहीं है और जो मेरा चांदरात का विलोग बिस हुआ है उसकी वज़ा भी तलहा है मैंने सोच आथा कि चांदरात पर जो भी मेरी एक्टिविटी होगी वो मैं चांदरात वाले दिनी पोस्ट कर दोंगा लेकिन अपोशनेटली अब मैं इसको इद के फर्स डे के साथ मिक्स अब करूँगा तो स्टे ट्यून इद की शुरुआत मीठे पान के साथ वह क्या बात है जी तो सीन इस तरह है कि मुझे फाइनली अब तक्रीबन कोने साथ बज़े छुटी विल गई है अब मैं घर जाने लगाँ त्यार होने लगाँ और फिर आड़ वेज़े मैं नमाज पढ़के इद की नमाज पढ़के मैंने फिर आजागा है मेरी ड्यूटी यही है अब मैं जाने लगा हूँ नमाज पढ़ने नमाज पढ़के मैंने जाना कबरिस्तान कबरिस्तान से घर आऊंगा घर से पिर दोस्तों को मिलना है और फिर जो है वो मैंने सलोन पर स्टार्ट मेरी डुटी तो मिलते हैं शाला जल्द दोस्ती के खिलाफ है अगर एक बंदा बा अल्ला केको मुस्ताहिक बंदों की बड़त करते हैं जी हम नमाज बगारा पढ़ा है और हम सब की दरफ से आप लोगों को दिली, एद, एद हुआ रहे हैं बड़े स्लो बंदे हैं याद इद हुआ रहे हैं बहुआ स्लो बंदे हैं भाई आपको हमारे स्व आपको हमारे स्व यादे भी ताजा होने चाहिए कि गलासी वैने लगाई है और यह ही कन प्रोग्राम आन है बच्छे अपने एदी केपैसों से वह अचा वाला नाश्ता कर रहे है कितनी खुशीक बगात है कि हम जो है वो नाश्टा करने आगे हैं मैं है रही दो चाहँ जेब क्यूंके पहले पेट पूजा पिर काम दूजा और यहां पर बहुत शोर हो रहे है त्यार शेयर हो के नाश्टा अगरा करके सब दोस्तों से मिलके अब वापिस मैं अपने ड्यूटी पे आगया हूं सलून पर आगया हूं जो है अकाउंटनसी की जॉब सुमालने के लिए मुझे नहीं लगता कि आज एद के दिन भी मेरा कोई स्पेशल एक्टिविटी के साथ मेरा विलॉग हो सकता है तो मैं यहीं पर हूंग नीन मुझे बेताहशा आ रही है और बैठे हैं कोई बात में खैर तलहा भाई से प्यार भी है रिष्टेदारी भी है निभा रहे हैं सलून पर बैठे मेरे बच्पन की याद ताज़ा हुई है और वो याद यह है यह मेरा पहला मुबाइल है यह नहीं है मदलब इस तरह का था नोकिया 1280 तो तब आई थिंग आई वाज इन 6th क्लास जब मै च्छा लग रहा है यार इसका थोवारा देखे अराम पर्माया जा रहा है इसका रहा है मैं भी अराम कर रहा हूं मुझे शूटी मिल गी है मैं गाज आरा हूं सोने कि लिए और मुझे टाइम भी दे दिया है कि इधने वसका आपने फ्रेश हो कर्ए उठ आ बाबास आज तो अभी वज़ रहे हैं तकरीबन एक और मुझे पांच बज़े का पोल है चार गंटे वेने सोना है अब देखते हैं चार गंटे सो पाता हूं या एलो जी मैं आगे हूं वापे सलून पर पांच घंटे की मस तनीन पूरी करके आया हूं और तला भाई जो फुल पर गुसे हुए है कि मुझे जो टाइम दिया था मुझे ज्यादा टाइम लगा के आया हूं असलाम उलीकूम इत का पहला दिन है और रात के तक्रीवन कोने बारा हो चुके हैं अब सलून पर जितने लड़के काम करते मूं सारे जा चुके हैं अब सलून पर मैं हूँ और सिर्फ तल्हा भाई है तल्हा भाई जो है वो थोड़ी सी मेंटेनस कर रहे हैं काउंट्स की और मैं जो है वो खाना फोड़ने लगाँ और ये रितला भाई माशाला हिम्मत है इनकी भाई हिम्मत है आपकी आप तीन दीन से लगातार काम कर रहे हैं और लेट सिट मैं भी थक चुका हूँ और मेरा इद का जो तीन था वो ऐसे गुज़रा है सलून पे और थोड़ा सा सव के जी हां तो इस तरह मेरा इद का पहला दिन गुज़रा है अब देखते हैं सेकंड डे को हेलो जी एद का दूसरा दिन है और रात के तगरीबर नो बच्ची के हैं मैं रेडी होके एप सलोन पे आया हूँ और एस्टाइलिंग रवागे वापस दर जाओंगा यही मेरी एद है थैंक्स अलोट फो वाचिंग मेरी मजीद वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तो शेर इतो मेक्सिमुम पीपल वी निद यूर स्पोर्ट मिलते है इंशाला नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल रखियेगा अलाहाफेज this is not a camera this is my best friend with whom I am talking okay